Hello students, NCERT science class 9 की इस वीडियो में आपका स्वागत है। ये वीडियो रिलेटेड है 9th class science के चैप्टर 3 परमाणु एवं अणु से। इस वीडियो में अभ्यास के सभी प्रश्नों का कंप्लीट सॉल्यूशन हम देखेंगे। आपके एनसीईआरटी बुक्स के एक्सरसाइज में जितने तरह के क्वेश्चंस दिए गए हैं सभी क्वेश्चंस को हम बारीकी से समझेंगे और उसका कंप्लीट सॉल्यूशन इस वीडियो में देखेंगे। तो आइए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। एक्सरसाइज का फर्स्ट क्वेश्चन, 0.24 ग्राम ऑक्सीजन एवं बोरन युक्त यौगिक के नमूने में विश्लेषण द्वारा यह पाया गया कि उसमें 0.096 ग्राम बोरन एवं 0.144 ग्राम ऑक्सीजन है। उस यौगिक के प्रतिशत संगठन का भारात्मक रूप में परिकलन कीजिए। देखिए क्वेश्चन भले ही हमें कुछ कॉम्प्लिकेटेड दिखे, लेकिन ये क्वेश्चन काफी सिंपल है। इस क्वेश्चन में यह बताया गया है कि एक यौगिक है जो कि ऑक्सीजन और बोरन का यौगिक है। इस यौगिक के नमूने का द्रव्यमान दिया गया है 0.24 ग्राम और इसमें यह पाया गया कि इस नमूने में 0.096 ग्राम बोरन है और 0.144 ग्राम ऑक्सीजन है। तो इस यौगिक के नमूने में हमें यह बताना है कि ऑक्सीजन का प्रतिशत कितना है और बोरन का प्रतिशत कितना है उसके भार के अनुसार। तो आइए इसको हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन में दिया गया है कि नमूने का द्रव्यमान, नमूने का जो द्रव्यमान दिया गया है क्वेश्चन में वह है 0.24 ग्राम, ये क्वेश्चन में दिया गया है। इसके बाद दिया गया है कि इस नमूने में ऑक्सीजन का द्रव्यमान जो है वह है 0.144 ग्राम और बोरन का द्रव्यमान दिया गया है 0.096 ग्राम। यानी क्वेश्चन में ये डाटा हमें दिया गया है। अब हमें कैलकुलेट क्या करना है, इसमें हमें कैलकुलेट करना है कि उसके भार के अनुसार ऑक्सीजन का प्रतिशत कितना है और बोरन का प्रतिशत कितना है। तो आइए इसको हम कैलकुलेट करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम कैलकुलेट करेंगे ऑक्सीजन का प्रतिशत। ये कैसे कैलकुलेट करेंगे ना, ऑक्सीजन के द्रव्यमान के साथ हमें नमूने का द्रव्यमान को भाग दे देना होगा, उसके बाद फिर इससे 100 से गुना करना होगा। क्योंकि हम जानते हैं कि किसी भी मिश्रण में किसी एक घटक का अगर हमें प्रतिशत निकालना हो तो जिसका हमें प्रतिशत निकालना हो उसको ऊपर लिखा जाएगा, बटा का चिन्ह लगाएंगे और कुल नमूने का जो कुल द्रव्यमान है उसको हम भाग देंगे। इसके बाद फिर इसको हम 100 से गुना करेंगे। तो इस प्रकार हम ऑक्सीजन का प्रतिशत निकालेंगे। तो क्वेश्चन में दिया गया है कि ऑक्सीजन का द्रव्यमान जो है वह है 0.144 ग्राम। इसको हम भाग देंगे नमूने के द्रव्यमान से। नमूने का द्रव्यमान दिया गया है 0.24 ग्राम।
और फिर इसको हम 100 से गुना कर देंगे। तो इस प्रकार गुना और भाग करने के बाद हम निकाल पाते हैं कि ऑक्सीजन का जो प्रतिशत है वह है 60, यानी 60% ऑक्सीजन है। अब हम निकालते हैं बोरन का प्रतिशत। बोरन का प्रतिशत निकालने के लिए हम क्या करेंगे न, बोरन के द्रव्यमान को भाग दे देंगे नमूने के द्रव्यमान से, उसके बाद फिर इससे हम 100 से गुना करेंगे। तो क्वेश्चन में दिया गया है कि बोरन का जो द्रव्यमान है वह है 0.096 ग्राम, इसको हम भाग देंगे नमूने के द्रव्यमान से और नमूने का द्रव्यमान दिया गया है 0.24 ग्राम, फिर इसको हम 100 से गुना करेंगे। इस प्रकार भागा और गुना करने के बाद हम निकाल पाते हैं कि बोरन का जो प्रतिशत है वह है 40%। तो इस प्रकार इस क्वेश्चन में हमने ऑक्सीजन का भी प्रतिशत निकाला जो कि है 60% और बोरन का प्रतिशत है 40%। इस प्रकार क्वेश्चन नंबर 1 हमने सॉल्व कर लिया। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 2, 3 ग्राम कार्बन 8 ग्राम ऑक्सीजन में जलकर 11 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड निर्मित करता है। जब 3 ग्राम कार्बन को 50 ग्राम ऑक्सीजन में जलाएंगे तो कितने ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण होगा? आपका उत्तर रासायनिक संयोजन के किस नियम पर आधारित होगा? देखिए क्वेश्चन काफी सिंपल है। इस क्वेश्चन में बताया गया है कि 3 ग्राम कार्बन 8 ग्राम ऑक्सीजन के साथ जलकर हमें 11 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड देता है। फिर इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि जब हम 3 ग्राम कार्बन को 50 ग्राम ऑक्सीजन में जलाएंगे तो हमें कितने ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड प्राप्त होगा, ये हमें कैलकुलेट करना है। इसके साथ ही हमसे ये भी पूछा गया है कि हमारा ये जो उत्तर है यह रासायनिक संयोजन के किस नियम पर आधारित है। तो आइए इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। अब आइए जरा इस क्वेश्चन के कंसेप्ट को हम समझने की कोशिश करते हैं। चूंकि हम जानते हैं कि कार्बन ऑक्सीजन के साथ जलकर कार्बन डाइऑक्साइड गैस देता है, इसीलिए हम लिख सकते हैं C plus O two gives C O two, यानी कार्बन जो है वह ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके हमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस देता है। चूंकि कार्बन जो है इसका परमाणु द्रव्यमान होता है 12, इसीलिए C के जगह पर हम 12 ग्राम लिख सकते हैं। और ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान होता है 16, चूंकि ऑक्सीजन के एक अणु में ऑक्सीजन के दो परमाणु होते हैं, इसीलिए O2 के जगह पर हम 2 गुना 16 यानी 32 ग्राम लिख सकते हैं। अब कार्बन डाइऑक्साइड के जगह पर हम 44 ग्राम लिख सकते हैं, क्योंकि कार्बन का जो परमाणु द्रव्यमान है वह है 12 और ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान है 16। तो इस प्रकार 12 प्लस 16 प्लस 16 हो जाएगा 44।
तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि 12 ग्राम कार्बन 32 ग्राम ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके 44 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड गैस देता है। अब ये जो अनुपात है ये फिक्स है, यानी जब कभी भी कार्बन और ऑक्सीजन आपस में अभिक्रिया करके कार्बन डाइऑक्साइड गैस देगी तो हमेशा इसी अनुपात में ही अभिक्रिया होगा। यानी 12 ग्राम कार्बन जो है वह 32 ग्राम ऑक्सीजन के साथ ही अभिक्रिया करेगी, चाहे ऑक्सीजन की मात्रा ज्यादा ही क्यों ना हो। तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं कि इस अभिक्रिया में कार्बन और ऑक्सीजन के भार का अनुपात वह हो जाएगा बारह अनुपात बत्तीस। यानी इसको अगर हम सिंप्लीफाई करके लिखना चाहेंगे तो हम लिख सकते हैं कि कार्बन और ऑक्सीजन का जो भार का अनुपात होगा वह होगा तीन अनुपात आठ। यानी हम कह सकते हैं कि तीन ग्राम कार्बन आठ ग्राम ऑक्सीजन के साथ संयोग करके 11 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड बनाएगा। यानी ऑक्सीजन की मात्रा कितनी भी अधिक क्यों ना हो, तीन ग्राम कार्बन जो है वह आठ ग्राम ऑक्सीजन के साथ ही अभिक्रिया करेगी और इस प्रकार तीन ग्राम और आठ ग्राम मिलकर 11 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनाएगी। इस प्रकार हम आगे लिख सकते हैं, जब तीन ग्राम कार्बन को 50 ग्राम ऑक्सीजन में जलाएंगे तो भी यह केवल 8 ग्राम ऑक्सीजन के साथ संयोग करेगा और 11 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड बनाएगा। चूंकि क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि जब हम 3 ग्राम कार्बन को 50 ग्राम ऑक्सीजन के साथ जलाएंगे तो हमें कितने ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड प्राप्त होगी। तो चूंकि अभी हमने डिस्कस किया कि 3 ग्राम कार्बन जो है वह 8 ग्राम ऑक्सीजन के साथ ही अभिक्रिया करेगी, चाहे ऑक्सीजन की मात्रा कितनी भी अधिक क्यों ना हो। तो इस प्रकार जब 3 ग्राम कार्बन को हम 50 ग्राम ऑक्सीजन के साथ जलाएंगे तब भी ये 3 ग्राम कार्बन केवल 8 ग्राम ऑक्सीजन के साथ ही संयोग करेगा और 11 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनाएगा, जबकि 42 ग्राम ऑक्सीजन शेष बचा रहेगा। चूंकि ऑक्सीजन का जो मात्रा दिया गया है वह है 50 ग्राम, तो चूंकि 50 ग्राम ऑक्सीजन में केवल 8 ग्राम ऑक्सीजन ही अभिक्रिया में भाग लेगा, बाकी 44 ग्राम ऑक्सीजन जो है वह शेष बचा हुआ रहेगा। हमारा उत्तर स्थिर अनुपात के नियम पर आधारित है। क्वेश्चन में हमसे यह भी पूछा गया है कि हमारा ये जो उत्तर है वह रासायनिक संयोजन के किस नियम पर आधारित है। तो हमारा यह उत्तर जो है ये रासायनिक संयोजन के स्थिर अनुपात के नियम पर आधारित है। इस प्रकार क्वेश्चन नंबर टू के सॉल्यूशन भी हम देख लिए। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री।
क्वेश्चन नंबर थ्री, इसमें पूछा गया है बहुपरमाणुक आयन क्या होते हैं, उदाहरण दीजिए। तो आइए इसका आंसर लिखने की हम कोशिश करते हैं। परमाणुओं का ऐसा समूह जिन पर नेट आवेश विद्यमान हो उससे बहुपरमाणुक आयन कहते हैं। बहुपरमाणुक आयन एक ऐसा आयन है जिसमें एक से अधिक परमाणु उपस्थित होते हैं और जिसमें नेट आवेश विद्यमान हो, यानी एक ऐसा परमाणुओं का समूह जिस पर कुल आवेश विद्यमान हो, चाहे कुल आवेश धनात्मक हो या फिर ऋणात्मक हो, लेकिन कुल आवेश मौजूद होता है। तो इस प्रकार के आयन को बहुपरमाणुक आयन कहते हैं। उदाहरण के तौर पर हम ले सकते हैं फॉस्फेट आयन, इसका सूत्र होता है P O four triple minus. अगला है सल्फेट आयन, इसका सूत्र है S O four double minus. और नेक्स्ट है carbonate ion C O three double minus. तो इस प्रकार कुछ ऐसे आयन हैं जो बहुपरमाणुक आयन होते हैं। इस प्रकार के आयन में एक से अधिक परमाणु उपस्थित होते हैं और इस प्रकार के जो आयन होते हैं इसमें नेट आवेश विद्यमान होता है। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित के रासायनिक सूत्र लिखिए। पहला नंबर में दिया गया है मैग्नीशियम क्लोराइड, अगला है calcium chloride, copper nitrate, aluminium chloride और कैल्शियम कार्बोनेट। यहाँ पर हमें कुछ यौगिकों के नाम दिए गए हैं और इन सभी यौगिकों का रासायनिक सूत्र क्या है ये हमें लिखना है। तो पहला जो क्वेश्चन है वह है मैग्नीशियम क्लोराइड। मैग्नीशियम क्लोराइड का रासायनिक सूत्र होता है M G C L two. अगला है कैल्शियम क्लोराइड, इसका रासायनिक सूत्र है C A C L two. Copper nitrate का रासायनिक सूत्र है C U N O three whole two. Aluminium chloride का रासायनिक सूत्र है A L C L three और कैल्शियम कार्बोनेट का रासायनिक सूत्र है सी ए सी ओ थ्री। तो इस प्रकार क्वेश्चन नंबर फोर के सॉल्यूशन भी हमने देख लिया। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित यौगिकों में विद्यमान तत्वों का नाम दीजिए। ए नंबर क्वेश्चन में पूछा गया है बूझा हुआ चूना। हमें बताना है कि बूझा हुआ चूना में कौन-कौन से तत्व मौजूद होते हैं। तो आइए इसका आंसर लिखने की हम कोशिश करते हैं।
इसका रासायनिक नाम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है तथा रासायनिक सूत्र C A O H whole two है। यानी बुझा हुआ चूना का रासायनिक नाम जो है वह है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और इसका रासायनिक सूत्र है सी ए ओ एच का होल टू। तो इस प्रकार इसमें कौन-कौन से तत्व मौजूद हैं? चूंकि सी ए है यानी इसमें कैल्शियम है, इसके बाद ओ है यानी ऑक्सीजन है और एच यानी हाइड्रोजन है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि बुझा हुआ चूना में कैल्शियम, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन मौजूद हैं। क्वेश्चन नंबर बी में पूछा गया है कि हाइड्रोजन ब्रोमाइड में कौन-कौन से तत्व मौजूद हैं। तो हाइड्रोजन ब्रोमाइड का रासायनिक सूत्र होता है एच बी आर, यानी इसमें दो तत्व मौजूद हैं, पहला है एच यानी हाइड्रोजन और दूसरा है बी आर यानी ब्रोमीन। अगला है बेकिंग पाउडर यानी खाने वाला सोडा। तो खाने वाले सोडा का रासायनिक नाम है सोडियम बाइकार्बोनेट। इसे सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट भी कहा जाता है तथा इसका रासायनिक सूत्र NaHCO3 है। तो इसमें हमें बताना है कि कौन-कौन से तत्व पाए जाते हैं। तो चूंकि रासायनिक सूत्र जो है वह है NaHCO3, यानी इसमें Na पाया जाएगा, Na का मतलब सोडियम, H पाया जाएगा, H यानी हाइड्रोजन और कार्बन पाया जाएगा, इसके अलावा ऑक्सीजन होगा। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि बेकिंग पाउडर में सोडियम, हाइड्रोजन, कार्बन और ऑक्सीजन मौजूद होते हैं। नेक्स्ट है पोटेशियम सल्फेट। पोटेशियम सल्फेट का रासायनिक सूत्र होता है K2SO4। तो अब हमें बताना है कि पोटेशियम सल्फेट में कौन-कौन से तत्व पाए जाएंगे। चूंकि इसका रासायनिक सूत्र है K2SO4, यानी इसमें K पाया जाएगा, K का मतलब पोटेशियम, S पाया जाएगा, S का मतलब होता है सल्फर और ऑक्सीजन पाया जाएगा। तो इस प्रकार पोटेशियम सल्फेट में तीन तत्व पाए जाते हैं, पोटेशियम, सल्फर और ऑक्सीजन। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित पदार्थों के मोलर द्रव्यमान का परिकलन कीजिए। इसमें ए नंबर में पूछा गया है एथाइन, जिसका रासायनिक सूत्र दिया हुआ है C2H2। इसका हमें मोलर द्रव्यमान कैलकुलेट करना है। तो चूंकि एथाइन का रासायनिक सूत्र है C2H2, यानी इसके एक अणु में कार्बन के दो परमाणु और हाइड्रोजन के दो परमाणु होते हैं।
चूंकि हम जानते हैं कि कार्बन का जो परमाणु द्रव्यमान होता है वह 12 होता है। चूंकि एक अणु में कार्बन के दो परमाणु हैं, इसलिए 12 को हमें दो से गुना कर देना होगा। उसके बाद हम प्लस साइन लगाएंगे और हाइड्रोजन का जो परमाणु द्रव्यमान होता है वह एक होता है और एक अणु में हाइड्रोजन के यहाँ पर दो परमाणु हैं, इसीलिए एक को दो से गुना करेंगे। तो इस प्रकार बराबर हम लिख सकते हैं कि 12 गुना दो यानी 24 और प्लस का चिन्ह लगाएंगे और एक गुना दो यानी दो। तो इस प्रकार वैल्यू हमारा निकल गया 26। तो अब देखिए क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है मोलर द्रव्यमान क्या है। तो जब कभी भी किसी पदार्थ का हम मोलर द्रव्यमान कैलकुलेट करेंगे तो उसको हमेशा हम ग्राम में कैलकुलेट करेंगे, क्योंकि मोलर द्रव्यमान जो है इसको हमेशा ग्राम में ही व्यक्त किया जाता है। अगर यहाँ पर हमसे पूछा जाता कि इसका आणविक द्रव्यमान क्या होगा तो फिर हम लिखते हैं 26 यू. तो चूंकि आणविक द्रव्यमान नहीं पूछा गया है, मोलर द्रव्यमान पूछा गया है, इसीलिए यहाँ पर हम लिखेंगे 26 ग्राम। क्वेश्चन नंबर बी में पूछा गया है सल्फर अणु यानी एस एट। चूंकि सल्फर अणु का जो रासायनिक सूत्र है वह है एस एट, क्योंकि सल्फर के एक अणु में सल्फर के 8 परमाणु होते हैं। तो इसका हमें मोलर द्रव्यमान कैलकुलेट करना है। तो मोलर द्रव्यमान हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? चूंकि हम जानते हैं कि सल्फर का जो परमाणु द्रव्यमान होता है वह 32 होता है और सल्फर के एक अणु में सल्फर के 8 परमाणु होते हैं, इसीलिए 32 को हमें 8 से गुना कर देना होगा। तो इस प्रकार इसका मोलर द्रव्यमान निकल गया 256। चूंकि मोलर द्रव्यमान है इसीलिए इसका यूनिट ग्राम होगा। तो इस प्रकार सल्फर अणु का मोलर द्रव्यमान 256 ग्राम निकल गया। क्वेश्चन नंबर सी में है फास्फोरस अणु, और फास्फोरस अणु का आणविक सूत्र जो है वह है पी फोर, यानी फास्फोरस के एक अणु में फास्फोरस के 4 परमाणु होते हैं। क्वेश्चन में हमें दिया गया है कि फास्फोरस का परमाणु द्रव्यमान जो है वह 31 है। तो अब हमें क्या करना है ना, फास्फोरस अणु का मोलर द्रव्यमान कैलकुलेट करना है। चूंकि फास्फोरस का जो परमाणु द्रव्यमान है वह है 31 और फास्फोरस के एक अणु में फास्फोरस के 4 परमाणु होते हैं, इसीलिए 31 को हमें 4 से गुना कर देना होगा। तो इस प्रकार फास्फोरस अणु का मोलर द्रव्यमान निकल गया 124 ग्राम।
क्वेश्चन नंबर डी है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, जिसका रासायनिक सूत्र दिया गया है HCl। इसका हमें मोलर द्रव्यमान कैलकुलेट करना है। चूंकि HCl जो है इसमें हाइड्रोजन है और क्लोरीन है, तो हाइड्रोजन का जो परमाणु द्रव्यमान है वह एक होता है और इसको हमें गुना करना है एक से। कारण क्या है कि इसके एक अणु में हाइड्रोजन के केवल एक ही परमाणु होते हैं, इसीलिए हाइड्रोजन का जो परमाणु द्रव्यमान है उसको हमें एक से गुना करना होगा। अब हम प्लस का चिन्ह लगाएंगे और क्लोरीन परमाणु का जो परमाणु द्रव्यमान है वह होता है 35.5। चूंकि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के एक अणु में क्लोरीन के भी एक ही परमाणु होते हैं, इसीलिए 35.5 को भी हमें एक से ही गुना करना है। तो बराबर हम लिख सकते हैं कि एक गुना एक बराबर एक और प्लस का चिन्ह लगाएंगे, उसके बाद 35.5 को जब हम एक से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा 35.5, यानी बराबर निकल गया 36.5 ग्राम। तो इस प्रकार हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का मोलर द्रव्यमान निकल गया 36.5 ग्राम। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ई, नाइट्रिक अम्ल, जिसका रासायनिक सूत्र दिया गया है HNO3। अब हमें कैलकुलेट करना है कि नाइट्रिक अम्ल का मोलर द्रव्यमान क्या होता है। चूंकि नाइट्रिक अम्ल में हाइड्रोजन, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन होते हैं, तो अब हमें इसका मोलर द्रव्यमान को कैलकुलेट करना है। चूंकि नाइट्रिक अम्ल में हाइड्रोजन होते हैं और हाइड्रोजन का परमाणु द्रव्यमान होता है एक, और चूंकि इसके एक अणु में हाइड्रोजन के केवल एक ही परमाणु होते हैं, इसीलिए हाइड्रोजन के परमाणु द्रव्यमान के साथ हमें एक गुना करना होगा। अब हमें प्लस का चिन्ह लगाना होगा और नाइट्रोजन का जो परमाणु द्रव्यमान होता है उसको हमें लिखना होगा, और नाइट्रोजन का परमाणु द्रव्यमान होता है 14। चूंकि नाइट्रिक अम्ल में नाइट्रोजन के केवल एक ही परमाणु होते हैं, इसीलिए 14 को हमें एक से गुना करना होगा। अब हमें प्लस का चिन्ह लगाना होगा और ऑक्सीजन का जो परमाणु द्रव्यमान होता है वह लिखना होगा, और ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान होता है 16। चूंकि नाइट्रिक अम्ल के एक अणु में ऑक्सीजन के 3 परमाणु होते हैं, इसीलिए 16 को हमें 3 से गुना करना होगा। तो इस प्रकार अब इसको हमें सॉल्व करना है। बराबर का चिन्ह हम लगाएंगे, एक को एक के साथ जब गुना करेंगे तो एक हो जाएगा। अब प्लस का चिन्ह लगाएंगे, 14 को जब एक के साथ गुना करेंगे तो ये 14 हो जाएगा। फिर प्लस का चिन्ह लगाएंगे और 16 को जब हम 3 से गुना करेंगे तो 48 हो जाएगा। तो इस प्रकार 1 प्लस 14 प्लस 48 तीनों को जब जोड़ेंगे तो हमारा वैल्यू निकल जाएगा 63 ग्राम। एक पॉइंट फिर से हम क्लियर कर देना चाहेंगे कि जब भी कभी किसी अणु का हमें आणविक द्रव्यमान कैलकुलेट करना हो तो उसका वैल्यू को हमें यू में व्यक्त करना है, यानी यूनिफाइड मास।
चूंकि इस क्वेश्चन में हमसे मोलर द्रव्यमान पूछा गया है, इसीलिए मोलर द्रव्यमान को हमेशा ग्राम में ही व्यक्त किया जाता है, इसीलिए इसको हम लिखेंगे 63 ग्राम। अब हम देखेंगे एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 7। इसमें पहला क्वेश्चन हमसे पूछा गया है एक मोल नाइट्रोजन परमाणु, एक मोल नाइट्रोजन परमाणु का कितना द्रव्यमान होगा ये हमें बताना होगा। तो चूंकि हम जानते हैं कि नाइट्रोजन का परमाणु द्रव्यमान जो होता है वह होता है 14 यू। यू क्या है? न किसी परमाणु के द्रव्यमान को नापने का एक विशेष प्रकार की इकाई होती है। यू का मतलब होता है यूनिफाइड मास। तो इस प्रकार हमने लिखा कि नाइट्रोजन का परमाणु द्रव्यमान होता है 14 यू, यानी नाइट्रोजन के एक परमाणु का जो द्रव्यमान होता है वह कितना होता है? 14 यू। अब हमें कैलकुलेट करना है एक मोल नाइट्रोजन परमाणु का द्रव्यमान। तो एक मोल नाइट्रोजन परमाणु का द्रव्यमान भी बस इतना ही होगा, लेकिन यू के जगह पर हमें ग्राम प्रयोग करना होगा। तो एक मोल नाइट्रोजन परमाणु का द्रव्यमान हो गया 14 ग्राम। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है जानना कि अगर बात एक परमाणु की हो तो इसका द्रव्यमान 14 यू होगा, लेकिन अगर बात एक मोल नाइट्रोजन परमाणु की हो तो इसका द्रव्यमान 14 ग्राम होगा। क्वेश्चन नंबर बी, 4 मोल एल्युमिनियम परमाणु। यहां पर एल्युमिनियम का परमाणु द्रव्यमान दिया गया है 27। तो अब हमें 4 मोल एल्युमिनियम परमाणु का द्रव्यमान कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले हम कैलकुलेट करते हैं कि एक मोल एल्युमिनियम परमाणु का द्रव्यमान कितना होगा। चूंकि क्वेश्चन में ही दिया गया है कि एल्युमिनियम का परमाणु द्रव्यमान दिया हुआ है 27, यानी अगर एल्युमिनियम के एक परमाणु की बात किया जाए तो इसका द्रव्यमान होगा 27 यू। लेकिन जब इसको हमें मोल में एक्सप्रेस करना हो, यानी एक मोल एल्युमिनियम परमाणु का द्रव्यमान अगर हमें बताना हो तो हमें यू नहीं लिख के ग्राम लिखना है, यानी एक मोल एल्युमिनियम परमाणु का द्रव्यमान होगा 27 ग्राम। तो इस प्रकार अब हम आसानी से निकाल सकते हैं कि 4 मोल एल्युमिनियम परमाणु का द्रव्यमान कितना होगा। तो 4 से गुना करेंगे 27 को, तो इस प्रकार 4 मोल एल्युमिनियम परमाणु का द्रव्यमान हमारा निकल गया 108 ग्राम। क्वेश्चन नंबर सी में दिया गया है 10 मोल सोडियम सल्फाइट। यहां पर सोडियम सल्फाइट का रासायनिक सूत्र दिया गया है Na2SO3। तो हमें 10 मोल सोडियम सल्फाइट का क्या द्रव्यमान होगा ये हमें बताना है। तो सबसे पहले हम कैलकुलेट करते हैं एक मोल सोडियम सल्फाइट का द्रव्यमान क्या होगा।
चूंकि सोडियम सल्फाइड का रासायनिक सूत्र दिया गया है Na2SO3, चूंकि इसमें सोडियम है और सोडियम का परमाणु द्रव्यमान होता है 23 और इसके एक अणु में सोडियम के दो परमाणु होते हैं, इसीलिए 23 को हमें 2 से गुना करना होगा। अब हम प्लस का चिन्ह लगाएंगे और सल्फर का जो परमाणु द्रव्यमान होता है उसको हम लिखेंगे। सल्फर का परमाणु द्रव्यमान होता है 32 और इसके एक अणु में यानी सोडियम सल्फाइड के एक अणु में सल्फर के केवल एक ही परमाणु होते हैं, इसीलिए 32 को हमें 1 से गुना करना है। अब हम प्लस का चिन्ह लगाएंगे और ऑक्सीजन का जो परमाणु द्रव्यमान होता है जो कि 16 है उसको हम लिखेंगे। सोडियम सल्फाइड के एक अणु में ऑक्सीजन के 3 परमाणु होते हैं, इसीलिए 16 को हमें 3 से गुना करना है। अब हम बराबर का चिन्ह लगाएंगे। 23 को जब 2 से गुना करेंगे तो 46 हो जाएगा, प्लस का चिन्ह देंगे। 32 को जब 1 से गुना करेंगे तो 32 हो जाएगा। इसी प्रकार प्लस का चिन्ह लगाएंगे और 16 गुना 3 यानी 48 लिखेंगे। इस प्रकार तीनों को जोड़ेंगे तो वैल्यू निकल जाएगा कितना, 126। अब यहाँ पर एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है, चूंकि हम जो कैलकुलेट कर रहे हैं वह सोडियम सल्फाइड का द्रव्यमान कैलकुलेट कर रहे हैं, तो यहाँ पर अगर एक अणु की द्रव्यमान की बात की जाए तो यहाँ पर हम लिखेंगे 126 यू, लेकिन यहाँ पर एक अणु का नहीं बल्कि एक मोल का बात हो रहा है, इसीलिए यहाँ पर 126 ग्राम लिखेंगे। जब भी हमें मोल का द्रव्यमान लिखना हो तो हमें ग्राम में ही लिखना है, और जब हमें एक अणु या फिर एक परमाणु का द्रव्यमान लिखना हो तो हमें यू लिखना होगा। तो इस प्रकार एक मोल सोडियम सल्फाइड का द्रव्यमान हमारा निकल गया 126 ग्राम। अब हमें 10 मोल सोडियम सल्फाइड का द्रव्यमान कैलकुलेट करना होगा, तो क्या करना होगा, 10 के साथ 126 ग्राम को गुना कर देना होगा। इस प्रकार 10 मोल सोडियम सल्फाइड का द्रव्यमान हमारा निकल गया 1260 ग्राम। अब हम देखते हैं एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 8, मोल में परिवर्तित कीजिए। इसमें पहला क्वेश्चन दिया गया है 12 ग्राम ऑक्सीजन गैस। हमें बताना है कि 12 ग्राम ऑक्सीजन गैस में कितने मोल होते हैं। तो आइए इसको हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम लिखते हैं कि ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान कितना है। तो ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान होता है 16 यू. अब हम इसको कैलकुलेट करते हैं कि ऑक्सीजन का आणविक द्रव्यमान कितना होता है। चूंकि ऑक्सीजन गैस के एक अणु में ऑक्सीजन के दो परमाणु होते हैं, इसीलिए ऑक्सीजन का आणविक द्रव्यमान होगा 32 यू, यानी 16 को हमें 2 से गुना कर देना होगा। तो इस प्रकार ऑक्सीजन गैस का आणविक द्रव्यमान हमारा निकल गया 32 यू. अब हमें निकालना है कि ऑक्सीजन के एक मोल का द्रव्यमान कितना होता है।
एक मोल ऑक्सीजन गैस का द्रव्यमान, ये हमें कैलकुलेट करना है। तो चूंकि अभी हमने क्या कैलकुलेट किया कि ऑक्सीजन का आणविक द्रव्यमान जो होता है वह 32 यू होता है, तो इसीलिए अगर बात मोल की हो तो एक मोल ऑक्सीजन गैस का द्रव्यमान भी 32 होगा, लेकिन इसका यूनिट ग्राम होगा, यानी एक मोल ऑक्सीजन गैस का द्रव्यमान होगा 32 ग्राम। अब हम सीधे आते हैं अपने पॉइंट पर, यानी मोलों की संख्या कैलकुलेट करते हैं। तो मोलों की संख्या हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? नहीं, इसके लिए पदार्थ की द्रव्यमान को हमें उसके मोलर द्रव्यमान से डिवाइड कर देना होगा। तो पदार्थ का द्रव्यमान दिया गया है 12 ग्राम और इसका मोलर द्रव्यमान हमने निकाला 32 ग्राम। तो इस प्रकार मोलों की संख्या हो गया 0.375। तो इस प्रकार इस क्वेश्चन में पूछा गया था कि 12 ग्राम ऑक्सीजन गैस में कितने मोल होते हैं, तो इसका जवाब हमने निकाला 0.375 मोल। क्वेश्चन नंबर बी, 20 ग्राम जल, हमें बताना है कि 20 ग्राम जल में जल के कितने मोल होते हैं। तो इसको सॉल्व हम कैसे करेंगे? सबसे पहले हमें जल का आणविक द्रव्यमान कैलकुलेट करना होगा। जल का रासायनिक सूत्र होता है H2O, इसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन होते हैं और हाइड्रोजन का परमाणु द्रव्यमान होता है 1। चूंकि जल के एक अणु में हाइड्रोजन के दो परमाणु होते हैं, इसीलिए एक को हमें 2 से गुना करना होगा। अब हम प्लस का चिन्ह लगाएंगे और ऑक्सीजन का जो परमाणु द्रव्यमान होता है उसको हमें लिखना है। ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान होता है 16 और जल के एक अणु में ऑक्सीजन के केवल एक ही परमाणु होते हैं, इसीलिए 16 को हमें 1 से गुना करना होगा। अब हम बराबर का चिन्ह लगाएंगे और 1 गुना 2 के जगह पर हम 2 लिख सकते हैं। फिर प्लस का चिन्ह लगाएंगे और 16 गुना 1 के जगह पर हम 16 लिखेंगे। इस प्रकार जल का आणविक द्रव्यमान हमने कैलकुलेट किया 18 यू, यानी जल के एक अणु का जो द्रव्यमान होगा वह 18 यू होगा। अब हम निकालते हैं एक मोल जल का द्रव्यमान। अभी हमने क्या निकाला कि जल का आणविक द्रव्यमान कितना होता है। तो जल का आणविक द्रव्यमान हमने निकाला 18 यू होता है। तो एक मोल जल का द्रव्यमान अगर पूछा जाए तो ये 18 ही होगा, लेकिन इसका यूनिट जो है वह ग्राम हो जाएगा, यानी एक मोल जल का द्रव्यमान होगा 18 ग्राम। क्योंकि जब भी बात मोल की आए तो इसमें हमें मात्रक के जगह पर ग्राम का ही इस्तेमाल करना है।
अब हम निकालेंगे मोलों की संख्या। तो मोलों की संख्या निकालने के लिए हमें क्या करना होगा न, पदार्थ का जो द्रव्यमान दिया गया है उसमें हमें भाग दे देना होगा उस पदार्थ का मोलर द्रव्यमान। तो पदार्थ का द्रव्यमान क्वेश्चन में दिया गया है 20 ग्राम, इसको हमें भाग दे देना है एक मोल जल का द्रव्यमान से, यानी 18 ग्राम। तो इस प्रकार इसमें वैल्यू हमारा निकल गया 1.11। तो चूंकि क्वेश्चन में पूछा गया था कि 20 ग्राम जल में जल के कितने मोल होते हैं, तो इसका आंसर हमारा निकल गया कितना, 1.11 मोल। Question number C, 22 gram carbon dioxide. हमें बताना है कि 22 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड में कार्बन डाइऑक्साइड के कितने मोल होते हैं। तो इसको हमें सॉल्व करना है। तो सबसे पहले हमें निकालना होगा कार्बन डाइऑक्साइड का आणविक द्रव्यमान। चूंकि कार्बन डाइऑक्साइड का रासायनिक सूत्र होता है CO2, तो इसका आणविक द्रव्यमान हम कैसे निकालेंगे? चूंकि कार्बन का परमाणु द्रव्यमान होता है 12 और कार्बन डाइऑक्साइड के एक अणु में कार्बन के केवल एक ही परमाणु होते हैं, इसीलिए 12 को हमें एक से गुना करना होगा। अब हम प्लस का चिन्ह लगाएंगे और ऑक्सीजन का जो परमाणु द्रव्यमान होता है उसको हमें लिखना है। ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान होता है 16। कार्बन डाइऑक्साइड के एक अणु में ऑक्सीजन के दो परमाणु होते हैं, इसीलिए 16 को हमें 2 से गुना करना होगा। अब हम बराबर का चिन्ह लगाएंगे। 12 को जब 1 से गुना करेंगे तो ये 12 हो जाएगा, प्लस देने के बाद 16 को जब 2 से गुना करेंगे तो 32 हो जाएगा। इस प्रकार कार्बन डाइऑक्साइड का आणविक द्रव्यमान हमारा निकल गया 44 यू, यानी कार्बन डाइऑक्साइड के एक अणु का जो द्रव्यमान होगा वह कितना होगा, 44 यू। अब हम निकालेंगे एक मोल कार्बन डाइऑक्साइड का द्रव्यमान। अभी हमने कार्बन डाइऑक्साइड का आणविक द्रव्यमान निकाला और वह निकाला 44 यू। अब हम निकालने जा रहे हैं एक मोल कार्बन डाइऑक्साइड का द्रव्यमान। तो इसका भी द्रव्यमान 44 ही होगा, लेकिन इसका जो मात्रक होगा वह ग्राम होगा, क्योंकि जब भी बात मोल की आए तो इसको हमें ग्राम में ही व्यक्त करना है। तो इस प्रकार एक मोल कार्बन डाइऑक्साइड का द्रव्यमान 44 ग्राम होता है। अब हमें मोलों की संख्या निकालना है। तो मोलों की संख्या निकालने के लिए हमें पदार्थ के द्रव्यमान में भाग दे देना होगा पदार्थ का मोलर द्रव्यमान। तो चूंकि क्वेश्चन में दिया गया है कि पदार्थ का जो द्रव्यमान है यानी कार्बन डाइऑक्साइड का जो द्रव्यमान है वह है 22 ग्राम और इसका मोलर द्रव्यमान है 44 ग्राम, तो इसीलिए 22 ग्राम को हम भाग दे देंगे 44 ग्राम से। इस प्रकार वैल्यू हमारा निकल जाएगा 0.5।
तो चूंकि क्वेश्चन में पूछा गया था कि 22 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड में कितने मोल होते हैं, तो इसका जवाब क्या होगा? 0.5 मोल। नेक्स्ट है एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 9, निम्न का द्रव्यमान क्या होगा? इसमें पहला क्वेश्चन दिया गया है 0.2 मोल ऑक्सीजन परमाणु। हमें बताना है कि ऑक्सीजन परमाणु का 0.2 मोल में कितना ग्राम होता है। तो आइए इसको हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम लिखते हैं कि ऑक्सीजन परमाणु का द्रव्यमान कितना होता है। तो चूंकि जैसा कि हम जानते हैं कि ऑक्सीजन परमाणु का द्रव्यमान होता है 16 यू, यानी ऑक्सीजन के एक परमाणु का जो द्रव्यमान होगा वह 16 यू होगा। तो अब हम निकालते हैं कि एक मोल ऑक्सीजन परमाणु का द्रव्यमान कितना होगा। तो इसका भी द्रव्यमान 16 ही होगा, लेकिन मात्रक जो होगा वह ग्राम होगा, क्योंकि बात जब भी मोल की हो जाए तो इससे हमें ग्राम में ही व्यक्त करना है। इसीलिए एक मोल ऑक्सीजन परमाणु का द्रव्यमान 16 ग्राम होता है। अब हम निकालते हैं कि 0.2 मोल ऑक्सीजन परमाणु का द्रव्यमान कितना होगा। 0.2 मोल ऑक्सीजन परमाणु का द्रव्यमान कितना होगा, तो इसको हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? न इसमें हम क्या करेंगे कि एक मोल ऑक्सीजन परमाणु का द्रव्यमान और 0.2 दोनों का आपस में गुना करेंगे। तो हम लिख सकते हैं कि 0.2 गुना एक मोल ऑक्सीजन परमाणु का द्रव्यमान अभी हमने निकाला 16 ग्राम। तो इस प्रकार इसका वैल्यू निकल गया कितना, न 3.2 ग्राम। तो क्वेश्चन में पूछा गया था कि 0.2 मोल ऑक्सीजन परमाणु का द्रव्यमान कितना होगा, तो ये हो जाएगा 3.2 ग्राम। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बी, इसमें पूछा गया है 0.5 मोल जल अणु का द्रव्यमान कितना होगा। तो आइए इसको हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम निकालते हैं कि जल का आणविक द्रव्यमान क्या होता है। तो जल का रासायनिक सूत्र होता है H2O, इसीलिए इसका आणविक द्रव्यमान हम कैसे निकालेंगे ना, हाइड्रोजन परमाणु का परमाणु द्रव्यमान होता है 1, और जल के एक अणु में हाइड्रोजन के 2 परमाणु होते हैं, इसीलिए एक को हमें 2 से गुना करना होगा। अब हम प्लस का चिन्ह लगाएंगे और ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान होता है 16, और जल के एक अणु में ऑक्सीजन के केवल एक ही परमाणु होते हैं, इसीलिए 16 को हमें 1 से गुना करना होगा। बराबर का चिन्ह लगाएंगे, 1 गुना 2 के जगह पर हम 2 लिखेंगे, प्लस का चिन्ह लगाएंगे और 16 गुना 1 के जगह पर हम 16 लगाएंगे। इस प्रकार जल का आणविक द्रव्यमान हमने निकाला 18 यू, यानी जल के एक अणु का जो द्रव्यमान होगा वह 18 यू होगा।
अब हम निकालेंगे एक मोल जल का द्रव्यमान। चूंकि अभी हमने निकाला जल का आणविक द्रव्यमान 18 यू होता है, इसलिए एक मोल जल का आणविक द्रव्यमान भी उतना ही होगा, लेकिन इसका मात्रक ग्राम में होगा, क्योंकि बात जब मोल की हो तो इसका यूनिट हमेशा ग्राम में ही लिखा जाता है। तो इस प्रकार एक मोल जल का द्रव्यमान हमने निकाला 18 ग्राम। अब हमें निकालना है 0.5 मोल जल का द्रव्यमान कितना होगा। इसके लिए हमें 0.5 को गुना करना होगा एक मोल जल के आणविक द्रव्यमान से, जो कि है 18 ग्राम। इस प्रकार इसका वैल्यू निकल गया 9 ग्राम। तो क्वेश्चन में पूछा गया था 0.5 मोल जल का द्रव्यमान कितना होगा, तो 0.5 मोल जल का द्रव्यमान होगा 9 ग्राम। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 10, 16 ग्राम ठोस सल्फर में सल्फर के अणुओं की संख्या का परिकलन कीजिए। इस क्वेश्चन में हमें 16 ग्राम ठोस सल्फर दिया गया है, हमें बताना है कि इसमें सल्फर के कितने अणु होंगे। तो आइए इसको हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। सल्फर अणु का आणविक द्रव्यमान सबसे पहले हम निकालेंगे। चूंकि सल्फर के एक अणु में सल्फर के 8 परमाणु होते हैं और हम जानते हैं कि सल्फर का परमाणु द्रव्यमान होता है 32, इसीलिए 32 गुना 8 हम लिखेंगे। तो इस प्रकार सल्फर अणु का आणविक द्रव्यमान निकल गया 256 यू, यानी सल्फर के एक अणु का द्रव्यमान 256 यू होता है। अब हम निकालेंगे सल्फर अणु का मोलर द्रव्यमान। अभी हमने क्या निकाला न, सल्फर अणु का आणविक द्रव्यमान 256 यू. तो अब सल्फर अणु का मोलर द्रव्यमान जो होगा वह भी 256 ही होगा, लेकिन इसका मात्रक यू में ना होकर ग्राम होगा, यानी सल्फर अणु का मोलर द्रव्यमान जो होगा वह होगा 256 ग्राम, क्योंकि मोल के द्रव्यमान को हमेशा ग्राम में ही व्यक्त किया जाता है। अब हम निकालते हैं मोलों की संख्या। मोलों की संख्या हम कैसे निकालेंगे? न पदार्थ के द्रव्यमान में उसके मोलर द्रव्यमान को डिवाइड कर देंगे। क्वेश्चन में पदार्थ का द्रव्यमान दिया गया है 16 ग्राम और मोलर द्रव्यमान हमने निकाला 256 ग्राम। इस प्रकार मोलों की संख्या हमारा निकल गया 0.0625, यानी 16 ग्राम सल्फर में 0.0625 मोल होते हैं। अब हम निकालेंगे अणुओं की संख्या।
अणुओं की संख्या निकालने के लिए हमें दो चीजों को गुना करना पड़ेगा। पहला तो है मोलों की संख्या और दूसरा है आवोगाद्रो संख्या। यानी किसी भी पदार्थ में अणुओं की संख्या निकालने के लिए उस पदार्थ में मोलों की संख्या और आवोगाद्रो संख्या दोनों को आपस में गुना कर देना होगा। तो मोलों की संख्या हमने कितना निकाला? 0.0625, और आवोगाद्रो संख्या का मान कितना होता है? इसका मान होता है 6.022 into ten to the power twenty three. Avogadro संख्या का मतलब होता है कि एक मोल में अणुओं की कितनी संख्या होती है। तो एक मोल में अणुओं की संख्या होती है 6.022 into ten to the power twenty three. तो इस प्रकार इन क्वांटिटीज को हम आपस में गुना कर देंगे तो वैल्यू हमारा निकल जाएगा कितना? 3.76 into ten to the power twenty two. तो इस प्रकार 16 ग्राम सल्फर में 3.76 into ten to the power twenty two इतने मॉलिक्यूल्स होते हैं, इतने अणु होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11। 0.051 ग्राम एल्युमिनियम ऑक्साइड में एल्युमिनियम आयन की संख्या का परिकलन कीजिए। क्वेश्चन में दिया गया है एल्युमिनियम का परमाणु द्रव्यमान 27 यू होता है। इस क्वेश्चन में एल्युमिनियम ऑक्साइड की मात्रा दिया गया है 0.051 ग्राम, साथ में एल्युमिनियम ऑक्साइड का रासायनिक सूत्र दिया गया है A L two O three. अब हमें बताना है कि इस मात्रा में एल्युमिनियम आयन की संख्या कितनी होगी। तो आइए इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो हम एल्युमिनियम ऑक्साइड का मोलर द्रव्यमान कैलकुलेट करेंगे। एल्युमिनियम ऑक्साइड का रासायनिक सूत्र होता है A L two O three. Aluminium का परमाणु द्रव्यमान होता है 27। एल्युमिनियम ऑक्साइड के एक अणु में एल्युमिनियम के दो परमाणु होते हैं, इसीलिए 27 को हमें 2 से गुना कर देना होगा। अब हम प्लस का चिन्ह लगाएंगे और ऑक्सीजन का जो परमाणु द्रव्यमान होता है उससे लिखेंगे। ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान होता है 16 और एल्युमिनियम ऑक्साइड के एक अणु में ऑक्सीजन के 3 परमाणु होते हैं, इसीलिए 16 को हमें 3 से गुना करना होगा। अब हम बराबर का चिन्ह लगाएंगे। 27 गुना 2 के जगह पर हम 54 लिखेंगे, प्लस का चिन्ह लगाएंगे और 16 गुना 3 के जगह पर 48 लिखेंगे। इस प्रकार एल्युमिनियम ऑक्साइड का मोलर द्रव्यमान हमारा निकल गया 102 ग्राम, यानी एल्युमिनियम ऑक्साइड के एक मोल का द्रव्यमान होगा 102 ग्राम।
अब हम निकालेंगे मोलों की संख्या। मोलों की संख्या निकालने के लिए पदार्थ के द्रव्यमान में हमें उसका मोलर द्रव्यमान भाग दे देना होगा। क्वेश्चन में पदार्थ का द्रव्यमान दिया गया है 0.051 ग्राम और मोलर द्रव्यमान हमने निकाला 102 ग्राम। इसी प्रकार जब इसको हम भाग देंगे तो वैल्यू हमारा निकल जाएगा 0.0005। इसी प्रकार नमूने में मोलों की संख्या निकल गया 0.0005। अब हम निकालते हैं इसमें अणुओं की संख्या। नमूने में एल्युमिनियम ऑक्साइड के अणुओं की कितनी संख्या होगी, इसके लिए हमें दो चीजों को आपस में गुना करना होगा। पहला है मोलों की संख्या और दूसरा है आवोगाद्रो संख्या। मोलों की संख्या हमने निकाला 0.0005 और आवोगाद्रो संख्या का मान होता है 6.022 into ten to the power twenty three. Avogadro संख्या का मतलब कि एक मोल में अणुओं की कितनी संख्या होती है और इसका मान है 6.022 into ten to the power twenty three. इसी प्रकार जब इन संख्याओं को आपस में गुना करेंगे तो वैल्यू हमारा निकल जाएगा 3.011 into ten to the power twenty. तो इस प्रकार जो नमूना दिया गया है उसमें कितनी अणुएं होंगी न 3.011 into ten to the power twenty. अब हम निकालेंगे कि इसमें एल्युमिनियम आयन की संख्या कितनी होगी। चूंकि एक अणु में एल्युमिनियम के दो परमाणु होते हैं, क्योंकि एल्युमिनियम ऑक्साइड के रासायनिक सूत्र हैं A L two O three, इसीलिए एल्युमिनियम आयन की संख्या निकालने के लिए अणुओं की संख्या के साथ हमें दो गुना कर देना होगा। इसीलिए अब हम लिखेंगे दो गुना three point zero one one into ten to the power twenty. इस प्रकार इसका वैल्यू निकल जाएगा six point zero two two into ten to the power twenty. तो स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपके लिए काफी फायदेमंद होगी और इस वीडियो से आपने काफी कुछ सीखा होगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। साथ ही अगर आप हमारे YouTube channel science platform को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ में नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन कर लें ताकि हर नए वीडियोस की अपडेट्स आप तक आसानी से पहुंच सके। इस वीडियो को आप लाइक जरूर कर दें क्योंकि आपकी लाइक से ही हमें इंस्पायरेशन मिलती है आपके लिए नए-नए वीडियोस बनाने की। स्टूडेंट्स, तब तक के लिए बाय।